नमस्कार साथियों, मैं मुकेंद्र सिंह आप सभी साथियों का आपके अपने परिवार UP Sangam by MD classes पे स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। साथियों, आज इस 15 मिनट के वीडियो में मैंने घड़ी को ट्रिक के माध्यम से समझाने की कोशिश की है, तो आइए समझते हैं। इसके साथ साथ हम लोग यूपीपी एग्जाम में जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे उन सभी क्वेश्चनों की प्रैक्टिस भी करेंगे। तो आइए यहाँ पर थोड़ा सा पहले कॉन्सेप्ट सीखते हैं, उसके बाद में क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करते हैं। देखिए, जैसे ये घड़ी है, अगर यहाँ पर मैं घड़ी में भी 12 बजा है तो मैं पहले बात कर रहा हूं मिनट हैंड की। तो मिनट वाला जो सुई होती है यहाँ पर, तो वो पूरा एक चक्कर लगाती है, तो बोला जाता है एक घंटा, और पूरा एक चक्कर लगाने में एंगल कवर करेगी 60 डिग्री का। तो यहां से जो एंगल टोटल कवर होगा वो यहां पर आप कह सकते हैं एक घंटे में, एक घंटे में एंगल कवर करेगी 360 डिग्री का मिनट वाली सुई, और एक घंटे का मतलब होता है 60 मिनट, तो आप डायरेक्ट कह सकते हैं 60 मिनट में 360 डिग्री। तो इस वजह से एक मिनट में वो एंगल कवर करेगी 6 डिग्री, 360 बटे साठ, एक मिनट में मिनट वाली सुई 6 डिग्री का एंगल कवर करती है। अगर यही बात करता हूं घंटे की सुई के लिए, अगर घड़ी में 12 बजा है तो 12 से जब एक बज जाएगा तो एक बजे घंटे वाली सुई यहां पर आ जाएगी, तो भैया वो 30 डिग्री कवर करती। घड़ी का एक खाना 30 डिग्री का होता है, तो एक घंटे में जो घंटे वाली सुई है वो 30 डिग्री का एंगल कवर करेगी। आप कह सकते हैं एक घंटे में होते हैं 60 मिनट, तो 60 मिनट में वह 30 डिग्री का एंगल कवर करेगी। तो एक मिनट में कितने डिग्री का, 30 बटे साठ बोलेंगे, एक बटे दो डिग्री का। तो इसीलिए यहां पर बोला जाता है कि एक घंटे में, एक घंटे में नोट कर लेंगे सभी लोग, एक घंटे में मिनट और घंटे की सुई के बीच का अंतर, एक घंटे में मिनट और घंटे की सुई, घंटे की सुई के बीच, के बीच का जो कोण बनता है वो कितना बनता है, तो आप बोलेंगे यहां पर five whole one by two degree, पांच सही एक बटे, एक बटे दो डिग्री, छह डिग्री में आधा डिग्री माइनस कर देंगे। पहला कॉन्सेप्ट क्लियर है। तो आइए इस पर क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं वो समझते हैं। ये पूछा गया है सत्रह फरवरी पहली शिफ्ट को, जरा ध्यान से समझना। कह रहा है कि एक घड़ी दोपहर के समय शुरू की जाती है, दोपहर के समय शुरू की गई है, चार बजकर दस मिनट पर घंटे की सुई कितना घूम चुकी है। तो आप देखेंगे दोपहर मतलब बारह बजे, बारह बजे से चार बजकर दस मिनट के बीच में कितने घंटे हो गए, आप कहेंगे सर जी चार घंटे दस मिनट, यही तो बोलेंगे दस मिनट हो गए। अभी आपने देखा कि यहां पर जो घंटे वाली सुई होती है, घंटे वाली सुई, जरा ध्यान देना भैया, वो एक घंटे में तीस डिग्री, एक घंटे में तीस डिग्री और एक मिनट में आधा डिग्री। तो वही चीज यहां पर लिख दीजिए, एक घंटे में तीस डिग्री, तो भाई चार घंटे में चार गुणा तीस, चार गुणा तीस और एक मिनट में आधा डिग्री, तो दस मिनट में आप कहेंगे पांच डिग्री। तो टोटल कितना निकल के आया, एक सौ पच्चीस डिग्री। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर कितना आएगा, 125 डिग्री। इसी पैटर्न पे अगला क्वेश्चन भी पूछा गया है सत्रह फरवरी सेकेंड शिफ्ट को कह रहा एक घड़ी सुबह के नौ बजे का समय दिखाती है, सुबह का नौ बजे मतलब आप लिख देंगे डायरेक्ट नाइन ए एम, और उसी दिन दोपहर तीन बजे का समय दिखाती है। कितना भाई साहब? थ्री पी एम। तो कह रहा घंटे की सुई कितने डिग्री घूमी है? नौ बजे से तीन बजे के बीच में कितना समय हो गया? छह घंटे का। घंटे वाली सुई एक घंटे में तीस डिग्री, तो छह घंटे में छह गुणा तीस आप कहेंगे डायरेक्ट एक सौ अस्सी डिग्री, वन एट्टी डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री। साथियों यहां पर अगला क्वेश्चन है 18 फरवरी पहली शिफ्ट। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इसके साथ साथ जो और क्वेश्चन घड़ी पर पूछे जाते हैं आइए उनको समझते हैं। लिखा है एक घड़ी में दो बजकर चालीस मिनट का समय है। आगे कह रहा बताइए वह घड़ी प्रतिबिंब में कितना समय दर्शाएगी। जब केवल प्रतिबिंब लगा लिखा हो तो याद रखेंगे दर्पण प्रतिबिंब की बात की जा रही है, मतलब घड़ी में समय कितना दिया है, दो चालीस दिया है, दर्पण का समय आपसे पूछा जा रहा है, तो आप हमेशा याद रखिएगा जब भी घड़ी से दर्पण की बात की जाए तो दिए गए समय को ग्यारह साठ से माइनस करेंगे, ग्यारह साठ से माइनस कर देंगे कितना आएगा, नौ बजकर बीस मिनट। तो वह घड़ी दर्पण में नौ बीस का समय दिखाएगी। सेम पैटर्न पे अगला क्वेश्चन है, यदि किसी घड़ी द्वारा दर्पण में दिखाया गया समय, यहां घड़ी का समय दिया था, दर्पण का पूछा है, यहां पर दर्पण में दिया गया है, घड़ी का पूछा है, तो याद रखना यहां पर दर्पण में दिया गया है, कितना दिया गया है, तो आप कहेंगे चार पंद्रह। कौन सा समय पूछा है, घड़ी का समय पूछा है, तो इसमें भी आपको क्या करना है, दिए गए समय को ग्यारह साठ से ही माइनस करना है। याद रखना भैया कितने से, ग्यारह साठ से माइनस करना है, चाहे घड़ी से दर्पण की बात करें या दर्पण से घड़ी की बात करें, दिए गए समय को ग्यारह साठ से माइनस करना है। सात पैंतालीस ऑप्शन नंबर सी क्लियर है। चलिए अगले टाइप की बात करता हूं साथियों, ये वाटर इमेज का क्वेश्चन आ गया है, ध्यान से समझेंगे। घड़ी द्वारा जल, जल का मतलब क्षैतिज प्रतिबिंब, ठीक है, जल प्रतिबिंब या क्षैतिज प्रतिबिंब में दर्शाया गया समय कितना है, चार पंद्रह है। तो यहां पर जल का समय दिया है कितना, चार पंद्रह, और पूछा है घड़ी का वास्तविक समय बताइए। तो अब क्या करना होगा आपको, याद रखो दिए गए समय को छह तीस, छह तीस से माइनस कर देंगे तो ये कितना आएगा, आप कहेंगे टू फोर्टी फाइव, टू कितना आएगा, टू फिफ्टीन, दो पंद्रह कितना आएगा, दो पंद्रह आएगा। तो घड़ी का समय कितना होगा, दो पंद्रह। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा। क्लियर है। जब भी यहां पर घड़ी से जल की बात करें, जल से घड़ी की बात करें, दिए गए समय को छह तीस से माइनस कर दो, छह तीस से माइनस करेंगे दो पंद्रह आएगा। इधर आ जाओ, एक बेहतरीन लॉजिक है, बेहतरीन क्वेश्चन है। जब घड़ी को दर्पण के सामने उल्टा करके रखा जाए, जब घड़ी को दर्पण के सामने उल्टा करके रखा जाए तो हमेशा याद रखना क्या करना है, दिए गए समय को, दिए गए समय को सत्रह नब्बे से माइनस करना। कितने से, सत्रह नब्बे से। बीस बारह लिखा है, बीस बारह का मतलब बीस बयालीस लिखा है, बीस बयालीस का मतलब होता है आठ बयालीस। कितने से माइनस करना है, सत्रह नब्बे, सत्रह नब्बे से माइनस कर दो, कितना आएगा, आप कहेंगे सर जी नौ अड़तालीस आएगा, नाइन फोर्टी एट। याद रखना जब भी घड़ी को दर्पण के सामने उल्टा करके रखा जाएगा। क्लियर है। तो देखिए यहां पर नौ अड़तालीस ऑप्शन नंबर बी। जब भी घड़ी को दर्पण के सामने उल्टा करके रखेंगे, सत्रह नब्बे से माइनस करेंगे। यहाँ पर आप लिख सकते हैं दिए गए समय को छह तीस अथवा सत्रह नब्बे, दोनों में से किसी से माइनस कर सकते हैं, आंसर सेम रहेगा। क्लियर है? चलिए अगले टाइप की बात करता हूं क्लॉक में। अगला खूब टाइप पूछा जाता है ये एंगल वाला, बहुत बेहतरीन ट्रिक दे रहा हूं, ध्यान से समझने की कोशिश करना। देखिए तीन बजकर चालीस मिनट लिखा है। अब मेरी बात आप बड़े ध्यान से सुनिए, जब भी तीन बजकर चालीस मिनट होगा तो यहां पर तीन होगा, यहां पर छह, ये सात और यहां पर आठ, इस जगह नौ बनेगा। आप कहेंगे जी सर बिल्कुल बनेगा। तो तीन चालीस का मतलब घंटे की सुई यहां पर होगी, मिनट की सुई यहां पर होगी। क्लियर है इतनी बात? जरा ध्यान से समझिए, चालीस का मतलब होता है मिनट वाली सुई आठ पर होगी, तो तीन से आठ के बीच कितने का अंतर है? पांच का। पांच खाने का अंतर है। घड़ी में एक खाना तीस डिग्री का, तो पांच खाना कितने हो जाएंगे? तो आप कहेंगे पांच गुणा तीस। क्लियर है इतनी बात? बोलो बेटा क्लियर है? अब आगे देखो, यहां मिनट की सुई आगे है। जब मिनट की सुई आगे हो तो जितना मिनट दिया है मिनट का आधा माइनस कर दो, तो ये हो जाएगा 150 में 20 घटाओगे कितना आएगा? 130 डिग्री आएगा, 130 डिग्री। कॉन्सेप्ट क्या है? जब मिनट की सुई आगे है तो हम क्या करेंगे? माइनस करेंगे। ठीक है, तीन से आठ, एक खाना पांच डिग्री का, ए, एक खाना तीस डिग्री का, पांच खाना है तो तीस गुणा पांच एक सौ पचास, मिनट का आधा माइनस कर देंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि किसी घड़ी में सात बजकर तीस मिनट का समय हो रहा, मतलब घड़ी में साढ़े सात बज रहा, छह यहां पर होगा, सात यहां पर होगा, पांच यहां पर होगा। अब घड़ी में बजा कितना है? साढ़े सात। तो भैया घंटे वाली सुई, जरा ध्यान से समझना, घंटे वाली सुई यहां पर होगी, मिनट वाली सुई इस जगह पर होगी। साढ़े सात बज गया है तो 30 मिनट, 30 मिनट का मतलब मिनट वाली सुई छह पर होगी, तो सात से छह, सात से छह, छह से सात कितने खाने? एक खाना। एक खाना कितने डिग्री का होता है? आप कहेंगे 30 डिग्री का। अब क्या करना है, घंटे वाली सुई आगे है, घंटे वाली सुई आगे है, तो जितने मिनट दिए जाएं उसका आधा जोड़ देना है। तो 30 प्लस 15 कितना हो जाएगा? 45। इस क्वेश्चन का राइट आंसर कितना आएगा? 45 आएगा। साथियों अगला एक बेहतरीन टाइप जिसमें समय आपको पता करना है, आइए समझते हैं चुटकियों में कैसे करते हैं। करा 9 और 10 बजे, बजे के बीच किस समय घड़ी की दोनों सुइयां एक साथ होंगी। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो इसकी बेहतरीन ट्रिक ये है कि यहां पर कितना लिखा है 9, 9 और 10 बजे के बीच घड़ी की सुइयां एक दूसरे के ऊपर होंगे, संपाती होंगी। ठीक है, क्लियर है इतनी बात। तो इसकी जो डायरेक्ट ट्रिक है वो है बारह बटे ग्यारह, बारह बटे ग्यारह ये फिक्स रहेगा। अब इसमें गुणा किसका होगा, बस ये देखो, 9 और 10 बजे के बीच की जब भी बात करें तो भैया बाद वाले समय से कोई मतलब नहीं, पहले वाला समय ले लो। जब मिनट वाली सुई, जब मिनट वाली सुई 9 पर होगी तब आप क्या कहते हैं, 45 मिनट।
यही तो कहते हैं 45 मिनट। तो 45 का यहाँ पर गुणा कराओ, जब 45 का गुणा कराएँगे कितना आएगा, 12 गुणा पांच हो जाएगा 60, 12 गुणा चार अड़तालीस, अड़तालीस छह कितना होता है, चौवन होता है, 540 बटे ग्यारह भाग कर दो, 11 गुणा कितना हो जाएगा, 11 गुणा नौ निन्यानवे हो जाएगा, ठीक है, 11 गुणा नौ कितना आएगा, अरे सॉरी 11 गुणा चार कितना आएगा, जरा ध्यान देना, 11 गुणा चार चवालीस हो गया सौ, ग्यारह गुणा नौ निन्यानवे, तो भैया उनचास सही एक बटे ग्यारह मिनट, मतलब ऑप्शन नंबर सी नौ बजकर उनचास से एक बटे ग्यारह मिनट पर क्या होंगी, ये संपाति होंगी। क्लियर है इतनी बात? कैसे करना है जरा ध्यान देना, नौ और दस बजे के बीच घड़ी की सुइयाँ एक दूसरे के साथ होंगी, ओवरलैप करेंगी, मतलब इनके बीच का कोण जीरो होगा, तो बारह बटे ग्यारह फिक्स रहेगा, बारह बटे ग्यारह भैया फिक्स रहेगा, बाद वाले टाइम से कोई मतलब नहीं। अब मिनट की सुई अगर नौ पर होगी तो आप यही तो कहते हैं पैंतालीस मिनट है, पैंतालीस का गुणा करा दो, भाग कर दो। आगे देखो, मैंने बोला था जब भी ऐसा क्वेश्चन आए बारह बटे ग्यारह फिक्स कर दो, बारह बटे ग्यारह फिक्स कर दो, तो देखो एक और दो के बीच किस समय घड़ी की सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत होंगी। अब अगर घड़ी ऐसे बनी, मेरे मित्र जरा ध्यान देना, अगर घड़ी ऐसे बनी है, यहाँ पर बारह लिखा होता है, यहाँ पर आप कहेंगे सिक्स लिखा है, यहाँ थ्री लिखा है, यहाँ कितना लिखा है, नाइन लिखा है। अब यहाँ पर सेवन होगा, यहाँ पर एट होगा, यहाँ पर वन होगा, यहाँ पर टू होगा। घंटे और मिनट की सुइयाँ विपरीत होनी चाहिए। तो आप मुझे ही बताओ, अगर घंटे वाली सुई इधर है तो मिनट वाली सुई इधर होगी कि नहीं होगी? अरे बोलो भैया, यही तो बनेगा। अगर घंटे वाली सुई, अगर घंटे वाली सुई इधर है तो मिनट वाली सुई सात पर होगी, तभी तो एक के विपरीत आएगा। भैया सुइयाँ एक दूसरे के विपरीत होनी चाहिए, तो मिनट वाली सुई कहाँ पर होगी, सात पर। मिनट वाली सुई सात पर होगी और सात का मतलब क्या है, पैंतालीस डिग्री। गुणा करो, सात का मतलब होता है पैंतालीस मिनट, ए पैंतीस मिनट, पैंतीस मिनट, सात का मतलब पैंतीस मिनट, तो कितना आएगा, बारह गुणा पांच हो जाएगा साठ, कैरी छह हो गया, बारह गुणा तीन छत्तीस, छत्तीस छह कितना हो जाएगा बयालीस, चार सौ बीस बटे ग्यारह। तो जरा ध्यान दीजिए, ग्यारह गुणा तीन तैतीस हो जाएगा, नौ हो गया नब्बे, ग्यारह गुणा आठ, ग्यारह गुणा आठ कितना हो जाएगा, अट्ठासी हो जाएगा, ठीक है, कैरी दो बचेगा, मतलब अड़तीस सही दो बटे ग्यारह मिनट। तो अड़तीस सही दो बटे ग्यारह मिनट पर घड़ी की सुइयाँ एक दूसरे से विपरीत होंगी। गजब की ट्रिक है कि नहीं, मजा आया कि नहीं आया? आपको क्या करना, बारह बटे ग्यारह लेके चलना है, ठीक है। अब एक के विपरीत कह रहा है, एक और दो के विपरीत, तो एक के विपरीत अगर घंटे वाली सुई एक पर, मिनट वाली सुई सात पर होगी, सात का मतलब होता है पैंतीस मिनट, तो पैंतीस का गुणा कराओ। यहाँ पर क्या था, नौ और दस बजे के बीच में एक साथ कह रही थी, मतलब नौ और दस एक साथ कह रही थी, तो भैया इसमें विपरीत वाला केस है नहीं, तो बाद वाला समय लेके अगर मिनट वाली सुई नौ पर है तो जब नौ पर होती है हमें यही तो कहते हैं पैंतालीस मिनट है, ठीक है। तो ग्यारह बटे ग्यारह, बारह, बारह बटे ग्यारह गुणा पैंतालीस। आगे देखो, यहां पर कह रहा है एक घड़ी जो लगातार तेज हो रही है, इस कंडीशन में क्या होता है, एक बार घड़ी तेज होगी और एक बार घड़ी क्या होगी, तो याद रखना स्लो होगी। तो आप मेरा कॉन्सेप्ट याद रखो, जो पहले दे, याद रखना बेटा, जो पहले दे, स्लो पहले दे तो स्लो, फास्ट पहले दे तो फास्ट, बटे में स्लो प्लस फास्ट, बटे में स्लो प्लस फास्ट और इंटू कितना करना है, into total time, into total time. आइए इस ट्रिक के माध्यम से क्वेश्चन को समझते हैं। यहां पर कह रहा है जो घड़ी है ना, वो घड़ी पहले पांच मिनट पीछे थी, पहले पांच मिनट पीछे थी तो पांच लिख लो, है ना, स्लो या फास्ट में जो पहले दे। अब कह रहा है पहले पांच मिनट पीछे थी, अब मंगलवार शाम पांच बजे सात मिनट आगे हो गई, सात मिनट आगे हो गई, तो पांच मिनट पीछे थी, सात मिनट आगे हो गई, इनटू। क्लियर है इतनी बात? स्लो या फास्ट जो भी पहले होगा वो लिखेंगे, नीचे स्लो या स्लो प्लस फास्ट लिखेंगे। अब जरा ध्यान देना, रविवार पांच बजे से, रविवार शाम पांच बजे से, संडे शाम पांच बजे से अगर हम ट्यूसडे की बात करते हैं, मंगलवार शाम पांच बजे तक, तो मेरे मित्र कितना टाइम हो गया? आप कहेंगे सर जी अड़तालीस घंटे। तो टोटल टाइम कितना हो गया? अड़तालीस घंटे हो गया। अब यहां पर अगर आप ध्यान देंगे, एक अपनी शार्प नजर यहां पर डालेंगे तो बारह, बारह गुणा चार अड़तालीस, टोटल टाइम कितना हो गया? आप बोलेंगे सर जी पांच गुणा चार बीस घंटे। टोटल टाइम कितना हुआ? बीस घंटे। तो रविवार शाम पांच बजे से, रविवार शाम पांच बजे से बीस घंटा आगे बढ़ेंगे तो क्या मिलेगा? सोमवार दोपहर का एक बजे मिल जाएगा। बोलो बेटा क्लियर है? बोलो मेरे साथियों क्लियर है? अगर क्लियर है तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी लोग वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। से आपको ये वीडियो कैसा लगा ये जरूर बताइएगा। आप सभी साथियों के कमेंट का मुझे इंतजार रहेगा। Thank you, good luck.